हेलो दोस्तों, STOCK MARKET में चल क्या रहा है इससे रिलेटेड आज हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें तो आपने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखा है कि किस तरीके से वॉलेटिलिटी थी, ओके। और वॉलेटिलिटी की अगर हम बात करें मार्केट में निफ्टी 50 तो नेगेटिव में बंद होता हुआ नजर आया, बस SMALLCAP की बात करें पॉजिटिव, MIDCAP की बात करें ये भी नेगेटिव बंद होता हुआ नजर आया, बट कुछ पॉजिटिविटी भी दिखाई दी, कुछ नेगेटिविटी भी दिखाई दी, ओके। और कुछ डेटा भी मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, तो उस सब चीज़ों को यहाँ पर हम बातें करेंगे, देखेंगे कि एग्जैक्टली मार्केट में क्या हो सकता है, ठीक है, अमेरिकन मार्केट में क्या हो सकता है, कौन सा सेक्टर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है, उस सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे, एक ओवरव्यू लेते हुए नजर आएंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको क्या करना है, वीडियो जाके देखनी है। वीडियोस जाके देखेंगे आपको सीखने के बहुत कुछ मिलेगा। और इसके अलावा बारीकियां सीखनी है, बारीकियां हम यहाँ पर बताते नहीं है, क्यों नहीं बता पाते, क्योंकि 10 मिनट की वीडियो में इतना नहीं बात कर पाते। बट स्टिल आपको सीखना है तो हमारा एक कोर्स है जहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है। जब आप क्यों क्या कैसे के जवाब ढूंढ लोगे ना, तब आप अपने आप ही सीख जाओगे। बट कंडीशन एक है कि आप कोर्स करने के बाद एक साल का, जैसे मैं आपको बताऊं उस तरीके से आपको खुद देखना होगा, खुद ट्रेडिंग करनी होगी, चाहे पेपर ट्रेडिंग करो या कैसे भी। थोड़ा बहुत हो सकता है लॉस हो, बट उसके बाद जैसे जैसे रिकवरी भी आएगी अपने आप आप आगे बढ़ते हुए नजर आओगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, ऑनलाइन नोट्स दिए जाएंगे, 3 मंथ्स की हैंड होल्डिंग है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे आप कांटेक्ट कर सकते हो और साथ में काम भी कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर काम भी करना चाहते हैं, पोर्टफोलियो है आपका अच्छा खासा, ओके, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, साथ में काम भी कर लीजिए। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं STOCK MARKET की। यहाँ पर देखिए STOCK MARKET में बड़ा अपसाइड डाउन, यहाँ पर अगर आप देखोगे SMALLCAP, तो SMALLCAP ने पहले हाई को टच किया, हाई को टच करने के बाद फिर यहाँ लगभग अच्छा खासा टूटता हुआ नजर आया। अगर यहाँ पर लो और हाई के बीच का यहाँ पर आप डिस्टेंस देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा चौदह हजार पाँच सौ छियासठ और चौदह हजार नौ सौ सत्ताईस लगभग लगभग आप यहाँ पर देखिए 400 पॉइंट के आसपास की मूवमेंट होती हुई नजर आई थी, ठीक है। तो 400 पॉइंट बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। Same as it is MIDCAP की भी अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ देखिए छियालीस हजार बासठ से लेके सैंतालीस हजार, मतलब एक हजार पॉइंट के इससे भी ज़्यादा की यहाँ पर आ, अगर हम बात करें लो से हाई का बीच में ट्रैवल करता हुआ नजर आया। तो एग्जैक्टली नजर क्या आ रहा है, क्या हो क्या रहा है एग्जैक्टली मार्केट में, ठीक है। तो देखिए मार्केट में वॉलेटिलिटी है, ये सभी को पता ही है, ठीक है। मार्केट में बेचा भी जा रहा है, खरीदा भी जा रहा है, और मार्केट में कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स का फ्लो आ गया है ना, रिटेल इन्वेस्टर्स का, कि जिसकी वजह से मार्केट डायरेक्शन भी यहाँ पर पता नहीं कर पा रही कि एग्जैक्टली उधर जाना कहाँ पर है। दूसरी बात, इलेक्शन भी है, रेट कट की भी बातें हैं, तो वो सब चीज़ यहाँ पर मिला के बीच बीच में इलेक्ट्रॉल बॉन्ड आ जाता है, कभी से भी चेयरमैन की अलग से न्यूज़ आ जाती है, तो वो सब चीज़ मिला के क्या होता है, मार्केट में एक हाइप बना हुआ है, ठीक है। तो फोमो की यहाँ पर स्थिति बनी हुई है। कभी कभी और कभी कभी यहाँ पर ये भी हो रहा है कि यहाँ पर मार्केट गिरी जाएगी, क्रैश की भी यहाँ पर स्थिति बनी हुई है, तो सारे के सारे माइंड एक साथ चल रहे हैं। तो आज हम उस सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करने हैं कि मार्केट एग्जैक्टली रहने भी क्या वाला है। तो सबसे पहले हम एक डेटा देखेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पर देखिए एफ आई का डेटा है, लगभग लगभग फोर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास का माल खरीदा गया है और उसके अगेंस्ट में forty eight thousand six fifty five crore rupees का माल यहाँ पर बेचा गया है। तो वॉलेटिलिटी नजर नहीं आएगी क्या? मैं तो ये डेटा भी देख के यहाँ पर सरप्राइज हूँ, लगभग लगभग पाँच छः बिलियन डॉलर हो जाता है। ओके, अगर हम बात करें पाँच छः तो नहीं, हाँ लगभग लगभग पाँच से छः बिलियन डॉलर यहाँ पर हो जाता है। इस तरीके का यहाँ पर माल बेचा जा रहा है, खरीदा जा रहा है। सेम एज इट इज यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर टू बिलियन के डॉलर का माल खरीदा और बेचा जा रहा है डी I S के थ्रू, हाँ ना। तो कुछ स्टॉक्स जो लगातार बेचे जा रहे हैं, कुछ स्टॉक्स यहाँ पर खरीदे जा रहे हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बॉन्ड का यहाँ पर डेटा भी आया था और उसकी वजह से भी हो सकता है कि यहाँ पर कुछ चीज़ें ज़्यादा बेची गई हो और जहाँ पर पॉजिटिविटी नजर आई हो वहाँ पर खरीदी भी गई हो, तो उसी सब चीज़ से यहाँ पर रिलेटेड है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आप देखोगे कि वॉलेटिलिटी भी यहाँ पर अच्छी खासी है, बट ओवरऑल हम बात करें मार्केट की तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि अभी भी अगर हम बात करें एफ I net bot पे है, ओके, उन्होंने भी खरीदा है और डी I ने भी यहाँ पर खरीदा है, एफ I ने भी यहाँ पर खरीदा है, तो खरीदारी यहाँ पर चल रही है, तो इसे हमें यहाँ पर भूलना नहीं है। तो हम बात करते हैं इंडेक्सेस की कि इंडेक्सेस एग्जैक्टली नजर क्या आते हैं। तो मिड कैप की बात करेंगे, अभी भी मार्केट क्या है, थोड़ा सा वीक है, इस चीज को याद रखिएगा, है ना। पॉजिटिविटी मत लीजिएगा कि यहाँ पर बिल्कुल सुधर चुका है, यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। मुझे वीक नजर आता है, यहाँ पर भी मार्केट हो सकता है यहाँ से ब्रेक हो, ये टच करके फिर यहाँ पर नीचे आए, ठीक है। तो अभी नहीं है ये शेयर, जब तक यहाँ पर लगभग लगभग अड़तालीस हजार तीन सौ और चार सौ का लेवल यहाँ पर जब निकालता नहीं है ना, तब तक यहाँ पर पॉजिटिविटी के संकेत मुझे नजर नहीं आते और ज़्यादा गिरावट भी नजर नहीं आती। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर गिरावट हुई इंडेक्सेस में, अगर छियालीस हजार बीस का लेवल दोबारा तोड़ता है तो मुझे लगता है कि ये फिर इंडेक्सेस और ज़्यादा नीचे आ सकता है। और लगभग लगभग मैंने एक ऑलरेडी एक लेवल दिया था तैंतालीस हजार चार सौ इकसठ का, है ना, तो लगभग तीन हजार तैंतीस सौ पॉइंट की यहाँ पर गिरावट फिर होती हुई नजर आएगी। तो इन लेवल्स को आपको ध्यान रखना, और अगर इसे क्रॉस करता है, एक रेजिस्टेंस है, ओके, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी यहाँ पर बताया था सैंतालीस हजार को ये क्रॉस करता है, ठीक है, तो फिर एक बार सोच सकते हैं कि शायद मार्केट ऊपर जा रही है। तो ये मिड कैप हो गया। SMLLCAP की बात करें तो और ये यहाँ पर एक पॉजिटिव कैंडल बनाई है, बट कल पता चलेगा वो पॉजिटिविटी रहती है या नहीं।
यहाँ पर भी देखें तो सेम एज इट इज़ यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है। जब ये चौदह हज़ार नौ सौ यहाँ पर चौदह हज़ार नौ सौ पचास के आसपास का लेवल तोड़ देगा ना, तो यहाँ पर एक तेजी होगी जो यहाँ पर इसे दूसरे रेजिस्टेंस की तरफ लेके जा सकती है, जो कि पंद्रह हज़ार सात सौ तीन है, ठीक है। तो मुझे लगता है स्मॉल कैप में ज़्यादा गिरावट हुई है, तो ज़्यादा गिरावट यहाँ दिखाई देती नहीं है, ठीक है। वन फिफ्टी ई ई एम आई का यहाँ पर सपोर्ट लेके चीज़ें शायद ऊपर जाती हुई नजर आ रही है और स्मॉल कैप में ही बाइंग हो रही है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर निफ्टी सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है, ठीक है, जो कि ये एक अच्छा खासा इक्कीस हज़ार नौ सौ के आसपास का यहाँ पर सपोर्ट है। अगर इसे तोड़ता है तो याद रखिए चीज़ें और ज़्यादा बिगड़ सकती है। फिर इक्कीस हज़ार पाँच सौ और इक्कीस हज़ार के आसपास का लेवल यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। और ये सपोर्ट है मेन तो, ठीक है, ये जो लाइन दिखाई दे रही है ये सपोर्ट है और यहाँ तक आके फिर बाउंस बैक के चांसेस बन जाते हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिकन मार्केट भी थोड़ी सी मुझे वीक नजर आती है। मुझे लगता है कि शायद अगर यहाँ से ब्रेक हुआ ये लेवल, ठीक है, अगर यहाँ से गिरता है तो फिर ये सीधे गिरता हुआ नजर आ सकता है और दोबारा सैंतीस हजार के लेवल पे आके फिर बाउंस बैक कर सकता है। थोड़ा सा मुझे अमेरिकन मार्केट में भी थोड़ा सा गड़बड़ी नजर आती है। इंडेक्सेस लेवल पे समझ में आ गया कि कौन-कौन से लेवल यहाँ पर दिखाई देते हैं, बट हम बात करते हैं आ, कि पर्टिकुलर जो इंडेक्सेस है, ठीक है, PHARMA की हम बात करें या दूसरे आ, उसकी बात करें तो यहाँ वहाँ पर क्या नजर आता है उसकी हम एक बार देख लेते हैं कि एग्जैक्टली चीज़ें चल क्या रही है। तो बैंक की बात करते हैं। बैंक की बात करें तो बैंक देखिए यहाँ पर से वीक हो गया, इसने ये जो लेवल था ना ये तोड़ दिया, ठीक है। मुझे नजर आ रहा था कि ये इसे तोड़ेगा नहीं और ऊपर चले जाएगा, तो अभी तोड़ दिया है। बट याद रखिए बैंक में यहाँ पर केवल कंसोलिडेशन चल रहा है, ठीक है ना। जिस दिन भी इस पर्टिकुलर लेवल से ये निकलेगा ना, ये अच्छा खासा भागेगा और, और अच्छा खासा टारगेट यहाँ पर लगभग पचास हजार और साठ हजार तक भी भागता हुआ नजर आ सकता है। तो बैंक को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है, और बैंकिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। अच्छे शेयर काफ़ी सारे काफ़ी सारे शेयर यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बाउंस बैक दिखाते हुए नजर आए थे। फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें तो फाइनेंशियल सर्विस भी बैंक की तरह ही बिहेव कर रही है, ठीक है ना। रेट कट जैसे ही होंगे ये सारी चीज़ें बैंक और फाइनेंशियल सर्विसेज सबसे पहले भागते हुए नजर आएंगे। IT की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं IT मुझे पॉजिटिव नजर आता है, ठीक है ना। एक सब यहाँ पर अगर गिरा भी तो छत्तीस हजार के आसपास ही आके यहाँ पर बाउंस बैक करेगा और चीज़ें जैसे ही अड़तीस हजार पाँच सौ का लेवल निकालेगी और ज़्यादा तेज भागेगा, ठीक है ना। ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव इंडेक्स है, ठीक है। तो IT के स्टॉक्स की तरफ ध्यान दे सकते हो जो कि अच्छे यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा PHARMA की बात करें तो PHARMA की बात करें, PHARMA पॉजिटिव नजर आता है, ठीक है। यहाँ पर एक सपोर्ट बना रखा है अठारह हजार पाँच सौ के आसपास का, ठीक है। और ये शेयर इंडेक्स जैसे ही उन्नीस हज़ार का लेवल तोड़ेगा और ऊपर जाएगा। PHARMA के स्टिल अभी भी काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं जो यहाँ पर हाई पे नहीं आए हैं। तो अलग ही मैं जैसे कि मैं हमेशा सिखाता भी हूँ और बताता भी हूँ, हर एक बुल मार्केट में, ठीक है ना, अलग ही लीडर होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए PHARMA यहाँ से यहाँ तक पहुंच गया है। कहाँ पर पहुंच गया है PHARMA? जहां पर गिरा था, गिरने के बाद देखिए कहाँ से कहाँ पहुंच गया। बट बहुत सारे शेयर होंगे जो अभी रिकवर नहीं हुए, जैसे आरती ड्रग है ना, हाँ बहुत सारे शेयर, बट स्टिल यहाँ से यहाँ तक पहुंचा तो कोई ना कोई तो भागा होगा। तो इसलिए कहता हूँ हर एक जब बुल मार्केट आती है ना उसके लीडर ही अलग होते हैं, उन लीडर्स पे आपको ध्यान देना होता है और पीछे छोड़ना होता है जो हम लेके पड़े रहते हैं ना और बैठे रहते हैं, वो हमें नहीं करना चाहिए। निफ्टी मेटल की बात करें, मेटल भी यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई देता है, थोड़ा बहुत यहाँ पर गिरावट हुई गिरावट हुई, यहाँ पर से चीजें निकलती हुई नजर आ सकती है। तो इसकी इस इंडेक्स की तरफ भी हमें ध्यान दे सकते हैं। क्यों? और मैंने यहाँ पर देखा था मोस्टली सारे के सारे इंडेक्स पॉजिटिव ही थे, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें निफ्टी ऑटो की, तो निफ्टी ऑटो के कुछ स्टॉक्स को छोड़ के, ठीक है, थोड़ा सा कमजोर नजर आ रहा है पूरा इंडेक्स, ठीक है। हो सकता है कि अगर गिरावट हो और ये इंडेक्स यहाँ से गिरता हुआ नजर आ जाए या फिर यहाँ से बाउंस बैक हुई तो बाउंस बैक, बट कुछ स्टॉक्स को छोड़ के जो कि यहाँ पर मूव ही नहीं किया था जिन्होंने इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है, वो अब मूव करना शुरू कर दिया है। क्यों? क्योंकि वो बेस्ट है। और कुछ स्टॉक जिन्होंने अच्छा खासा मूवमेंट कर दिया था वो इस गिरावट के साथ शायद नीचे की तरफ आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो थोड़ा सा अपना जो रवैया है वो थोड़ा सा अपने स्टॉक्स को देख के, है ना, उनकी अर्निंग को देख के यहाँ पर देखिएगा। एफएमसीजी की बात करें, एफएमसीजी ने सपोर्ट बना लिया है, यहाँ से करके दोबारा ये ऊपर जाएगा, नीचे यहाँ पर और गिर नहीं रहा है, तो इस चीज से आप बिंदास जो शेयर है जो अच्छा दिखाई दे रहे हैं आपको उधर आप देख सकते हैं। PSU की बैंक की बात करें, सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ से चीजें PSU में दोबारा रैली आती हुई दिखाई दे सकती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ENERGY की बात करें तो ENERGY आप पर एक बार बात कर लेते हैं। ENERGY ने भी एक सपोर्ट बना ही लिया है मुझे लगता है। इस सात हज़ार का लेवल अगर नहीं तोड़ा तो ठीक है, अदरवाइज अगर तोड़ा तो नीचे आ जाएगा, अदरवाइज नहीं मुझे लगता है अगर ये अड़तीस दो सौ पचास के लेवल को तोड़ेगा तो दोबारा चालीस हज़ार के लेवल की तरफ बढ़ता हुआ नजर आएगा, तो इस इन की तरफ भी आप एक बार ध्यान दे सकते हैं। बाकी बात करें रियलिटी की, तो एक बार रियलिटी को भी देख लेते हैं, ठीक है। रियलिटी थोड़ा सा वीक नजर आता है, बट स्टिल यहाँ से बाउंस बैक हो सकता है अगर ये आ, अपना हाई निकाल देता है आठ सौ सैंतालीस का, आठ सौ सैंतालीस को निकाला तो ऊपर की तरफ जा सकता है। तो स्टिल यहीं पर ही रखते हैं, ठीक है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, थोड़ा सा मार्केट अपसाइड डाउन रह सकता है, और जैसे ही इलेक्शन कंप्लीट होंगे और कौन आने वाला है सभी को अंदाजा है, मार्केट में एक रैली आएगी जो जितने भी इंडाइसेस है ना इसने ऊपर की तरफ लेके जाएगी। अभी यहाँ पर कंसोलिडेशन हो रहा है, जो हो रहा है हो रहा है, दो महीने चुपचाप सो जाओ, ठीक है, और दो महीने के बाद जब उठोगे ना इलेक्शन के बाद, आप देखोगे सारे स्टॉक्स पागलों की तरह भाग रहे हैं, फिर गधा भी भाग रहा है और घोड़ा भी भाग रहा है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे, देखे और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हैं, प्लस में कोर्स कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.